नमस्कार। साथियों, आपने बहुत सुना होगा कि अल्कोहल का उपयोग हम अपनी फसलों में कर सकते हैं, दारू का उपयोग हम अपनी फसलों में कर सकते हैं। किस किस फसल में करें, किस अवस्था में करें और क्या रिजल्ट लेकर आता है, कितनी मात्रा में करनी चाहिए और किस प्रकार से करना चाहिए, ठीक है, और किस टाइप की दारू होनी चाहिए या किस टाइप की अल्कोहल होनी चाहिए। आज की वीडियो में ये सारे कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे, क्योंकि बहुत सारे किसान साथी ये बात पूछते हैं कि क्या हम इसका उपयोग कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो देखिए, लीगली तो हम इसका उपयोग नहीं करते, लेकिन अगर हम इसे यूज़ करना चाहें तो हमारी फसल में क्या लाभ देता है, इसके बारे में ज़रूर आज बात करेंगे। साथियों, सबसे पहले जानते हैं कि अल्कोहल यानी कि दारू के अंदर पाए जाने वाला जो तत्व है, ये हमारी फसल को कैसे लाभ पहुंचाता है या इंसान के शरीर में जिस टाइप से ये काम करता है, क्या पौधे की कोशिकाओं के अंदर भी ये उसी टाइप से काम करता है। साथियों, अगर हम दारू का एक स्प्रे अपने खेतों में करते हैं तो कितनी मात्रा हमें इसकी लेनी चाहिए? मात्र दो एम एल प्रति लीटर के हिसाब से हम इसका उपयोग कर सकते हैं। यानी कि अगर आपकी टंकी 20 लीटर की है तो 40 एम एल प्रति टंकी के हिसाब से आप मिक्स कर सकते हैं। और एक खेत के अंदर सपोज करो एक एकड़ ज़मीन है और आप 20 लीटर पानी की एक टंकी यूज़ कर रहे हो प्रति बीघा, तो आप लगभग यहाँ पर 120 लीटर पानी का उपयोग करेंगे। और अगर आप दो एम एल प्रति लीटर के हिसाब से डाल रहे हैं तो आप यहाँ पर 240 से 250 एम एल दारू का या अल्कोहल का उपयोग करेंगे। साथियों, यहाँ पर यदि आप इस टाइप से यूज़ करते हैं तो ये आपकी सफिशिएंट मात्रा हो गई। दूसरा पॉइंट है कि किन-किन फसलों में उपयोग किया जा सकता है, किस अवस्था में उपयोग करें। तो देखिए, फसल में आप किसी भी फसल में इसका उपयोग कर सकते हैं, बशर्ते कि आप वनस्पतिक अवस्था में उपयोग करें। जैसे पौधा ग्रोथ होकर आए और वनस्पतिक अवस्था में हो, पत्तियां बनने शुरू हो जाएं और पत्तियां बढ़ने लगें, उस अवस्था में इसका उपयोग हमारे लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। क्यों फ़ायदेमंद साबित होता है? तो देखिए, जैसे इंसान के शरीर में ये हमारे ब्लड सेल्स के अंदर जाने के बाद में खून को बहुत तेज़ी से, खून का प्रभाव बढ़ा देती है या खून की जो दौड़ होती है, रफ्तार होती है, उसे बढ़ा देती है। उसी टाइप से पौधे के अंदर जो कोशिकाएं होती हैं, भोजन को ग्रहण करने की जो क्षमता होती है उसे बढ़ा देती है और पौधे में क्लोरोफिल की मात्रा बढ़ती है और पौधे के अंदर जो दूसरे पोषक तत्व हैं उन्हें एब्जॉर्ब करने की जो मात्रा है वो बढ़ जाती है। इससे हमारे पौधे में हरापन भी बढ़ता है, पत्तियों का आकार बढ़ने लगता है, पत्तियों की संख्या भी बढ़ती है पौधे के अंदर और पौधे में वनस्पतिक विकास तेजी से होता है। इसका उपयोग हम कितनी बार कर सकते हैं? तो देखिए, आप इसे एक महीने के अंदर एक बार उपयोग कर लें, बहुत ज़्यादा इसका उपयोग करने की ज़रूरत नहीं होती। आप वनस्पतिक अवस्था में एक बार इसका उपयोग करेंगे, आपको बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे। दूसरा, किसी भी फसल की किस अवस्था में ये ज़्यादा सक्षम होती है हमें रिजल्ट देने में। तो साथियों, जो हमारी लंबी अवधि की तीन से चार महीने की फसलें हैं, उनकी फसलों में जो पहले महीने का समय होता है उसे निकलने के बाद दूसरे महीने से उनका वनस्पतिक विकास तेजी से होता है। उस समय पर अगर हमारी फसलों का वनस्पतिक विकास धीमे हो रहा है तो हम इसका उपयोग करके अच्छे रिजल्ट ले सकते हैं। साथियों, अगर सपोज करो दूसरे महीने के बाद में हम किस अवस्था तक उपयोग कर पाएंगे, ये आपका सवाल है, तो आप इसका उपयोग लगभग साठ दिन की अवस्था तक कर सकते हैं। क्योंकि किसी भी पौधे के अंदर जो बनस जो बालियां बनने की अवस्था होती है वो लगभग पचपन से साठ दिन के बाद में होती है। पचपन से साठ दिन के बाद में बालियां जब हमारी गोभ में आ रही हों या तने के अंदर बनना प्रारंभ हो गई हों, उस अवस्था में हमें इसे क्यों नहीं देना चाहिए? क्योंकि दाने को नहीं होती, क्योंकि पौधे के वनस्पतिक विकास में ये ज़्यादा मददगार साबित होता है, इसलिए पौधे की ग्रोथ करने में ही इसका यूज़ करें तो ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा। साथियों, ये क्या लाभ देता है? जब पौधे का वनस्पतिक विकास तेज़ी से होता है, पत्तियां ज़्यादा मात्रा में क्लोरोफिल इकट्ठा कर लेती हैं, पत्तियों में हरापन ज़्यादा होता है, तो हमारी पौधे में फूल बनने के चांसेस ज़्यादा होते हैं और फूल से फल बनने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, इसलिए उत्पादन बढ़ाने में ये स्वतः ही सक्षम हो जाता है। अब बहुत से किसान साथी पूछना चाहते हैं कि फसल में क्या ये स्प्रे के माध्यम से ही रिजल्ट देता है या हम खाद के साथ में मिला के या पानी के साथ में चला के इसका रिजल्ट ले सकते हैं। तो देखिए, स्प्रे के माध्यम से ही ये काम ज़्यादा अच्छा करता है, क्योंकि हमारी पत्तियों पर सीधे ये जाके पड़ जाता है और पत्तियों की कोशिकाओं के अंदर जब जाता है ये, तो पत्तियां उसे एब्जॉर्ब भी करती है और कोशिकाओं में ये उनके भोजन बनाने की प्रक्रिया को तेज़ कर देता है। देखिए, तने का विकास जब तेज़ी से होता है तो पौधे के अंदर फंगस जैसे रोग नहीं आते और कीट भी हमारे पौधे पर ज़्यादा इफेक्ट नहीं डालते। इससे हमारी खेती में काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। तो साथियों, आशा करता हूँ आप मेरी ये बात समझ पाए होंगे। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा और अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि इसी प्रकार का महत्वपूर्ण कंटेंट मैं आपको देता रहता हूँ। तो बने रहिए।